YouTube channel Pariksha Sahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु, जैसे कि आपको पता है हम KVs tgt science और PGT Bio की MARATHON classes कर रहे हैं। डेली आपको क्लासेस दी जा रही है, डेली आपको क्लासेस मिल रही है। आपकी जो क्लास है वो कंटिन्यू चल रही है और आगे भी जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक आपकी जो क्लास है वो कंटिन्यू रहेगी, तब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता। और आपके जो एग्ज़ाम डेट है वो नज़दीक है, अब आपके पास टाइम जो है वो कम बचा हुआ है, तो अपनी जो प्रिपरेशन है आप अच्छे से कीजिए। जो आपकी पहले जो क्लास हो चुकी है आप उन क्लासेस को भी लीजिए, उनमें जो क्वेश्चन कराए गए हैं वो क्वेश्चन भी आप देखिए। और जो पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम चैनल भी आज से ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको जो क्लासेस चल रही है आपकी उनको पीडीएफ मिल पाए। और जो आपकी पहले जो क्लास हो चुकी है उनकी भी आपको पीडीएफ दी जा रही है, तो अपनी सभी जो क्लास आपकी हो चुकी है उन क्लास को आप दी लीजिए। और जो टेलीग्राम आपका चैनल है उसे भी, उससे भी आप जुड़ जाइए, उससे जुड़ जाइए, जिससे आपको पीडीएफ मिलती रहे। चलिए अपना टाइम वेस्ट ना करते हो, अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अब हम। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, Linnaeus, Linnaeus system of plant classification is based. Question first क्या आपका, Linnaeus system of plant classification is based on, तो पौधों के वर्गीकरण के लाइनियन पद्धति पर आधारित है। पौधों के वर्गीकरण के लाइनियन पद्धति पर आधारित है। Option A morphological and anatomical character, morphology और एनाटॉमिकल गुण। ऑप्शन बी इवोल्यूशनरी ट्रेंड्स, विकासवाद की पद्धति। ऑप्शन बी, अब आया आपका ऑप्शन सी। ऑप्शन सी में दिया गया आपका फ्लोरल कैरेक्टर, पुष्पीय गुण। Option D none of the above, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन फर्स्ट का आपका राइट आंसर क्या है? फ्लोरल कैरेक्टर, पुष्पीय गुण इसका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन फर्स्ट में क्या पूछा गया था? पौधों के वर्गीकरण के लाइनियन पद्धति पर आधारित है। तो जो पौधों का जो वर्गीकरण है, जो पौधों का वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन जो बेस है वो किस पर है? फ्लोरल कैरेक्टर यानी पुष्पीय गुण पर आधारित है, बेस्ड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number thirty two. Question number thirty two है आपका, which is absent in archaea Archaebacteria which is absent in archaebacterial. Archaebacteria में अनुपस्थित होता है। जो आर्ची बैक्टीरिया है उसमें क्या अनुपस्थित होता है? आर्ची बैक्टीरिया में एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है, तो वो आपको बताना है। जो आर्ची बैक्टीरिया में क्या अनुपस्थित होता है, एब्सेंट होता है। ऑप्शन ए आपका पॉलीसैकेराइड, ऑप्शन बी पेप्टिड, ऑप्शन बी क्या आपका peptidoglycan, option C lipids, option D protein. Option D क्या होगा? प्रोटीन। तो बताइए आर्ची बैक्टीरिया में जो एब्सेंट है वो क्या है, अनुपस्थित क्या है? तो क्वेश्चन 32 का ऑप्शन बी क्या है, राइट आंसर है। तो आर्ची बैक्टीरिया में जो एब्सेंट होता है वो क्या होता है? पेप्टिडोग्लाइकेन जो होता है वो आर्ची बैक्टीरिया में एब्सेंट होता है। तो क्वेश्चन 32 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन 32 का ऑप्शन बी क्या होगा? राइट आंसर है। तो पेप्टिडोग्लाइकेन आर्ची बैक्टीरिया में एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 दिया गया आपका carpenter ants belong to which of the following the orders. Carpenter ants belong to which of the following the orders. बढ़ई चींटी निम्न में से किस गुण से संबंधित है? जो बढ़ई चींटी है वो निम्न में से पूछा गया किस गण से संबंधित है, किस गुण से, किस गण या फिर किस ऑर्डर से संबंधित है, किस ऑर्डर से संबंधित है। ऑप्शन ए आपका है न्यूरोप्टेरेन। ऑप्शन ए क्या है आपका? Neuropteran. Option B Lepidoptera, option C Plecoptera, option D Hymenoptera. Option D क्या है इसका? हाइमेनोप्टेरा। तो बताइए जो बढ़ई चींटी है वो निम्न यानी जो चार ऑप्शन आपको दिए गए इनमें से किस गण से संबंधित है, किस गण से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? हाइमेनोप्टेरा से संबंधित है। हाइमेनोप्टेरा से संबंधित है क्या? जो बढ़ई चींटी होती है, जो बढ़ैया चींटी है वो हाइमेनोप्टेरा से संबंधित है। तो क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन 34 में दिया गया है which of the following is the correct descending sequence of taxonomic categories. Which of the following is the correct descending sequence of taxonomic categories. निम्न में से कौन सी वर्गीकृत श्रेणी का सही अवरोही क्रम है? निम्न में से कौन सी वर्गीकृत श्रेणी का सही अवरोही क्रम है? Option A class order division family species tribe. प्रकर क्रम विभाजन कुल जाति समुदाय। Option B family order genus order division class कुल क्रम गण क्रम विभाजन प्रकार। Option C division class order family tribe genus विभाजन प्रकार क्रम कुल समुदाय गण। Option D family order division family species tribe कुल क्रम विभाजन कुल जाति समुदाय। तो क्वेश्चन थर्टी फोर का जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, ऑप्शन सी क्या है इसका राइट आंसर है division, division class order family tribe genus. तो विभाजन प्रकार क्रम कुल समुदाय गण क्या है इसका राइट आंसर है जो क्या डिसेंडिंग, डिसेंडिंग सीक्वेंस में है, तो अवरोही क्रम में है। तो क्वेश्चन थर्टी फोर का ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टी फोर का ऑप्शन सी क्या है राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। नेक्स्ट आपका है question thirty five, which one of the following, which one of the following protozoan depicts the characteristic of both plants and animals. Which one of the following protozoan, protozoan depicts the characteristic of both plants and animals, both plants and animals. तो निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोजोआ दोनों पौधों और जानवर, दोनों यानी पौधों और जानवरों की विशेषताओं को दर्शाता है? तो बताइए वो कौन सा प्रोटोजोआ है जो पौधों और जानवर दोनों की क्या विशेषता या कैरेक्टरिस्टिक को दर्शाता है, डेपिक्ट करता है, दर्शाता है। तो ऑप्शन है आपका एंट अमीबा। ऑप्शन ए क्या है ant amoeba, option B paramecium, option C Monocystis, option D Volvox. Option D क्या है वोलवोक्स। तो वो कौन सा प्रोटोजोआ है तो दोनों क्या जो पौधे और जो जानवर है उनकी विशेषता को क्या करता है दर्शाता है। तो क्वेश्चन थर्टी फाइव का जो राइट आंसर है वोलवोक्स क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। तो वोलवोक्स जो है वो क्या दर्शाता है? तो वोलवोक्स जो है दोनों पौधों और जानवर, जो दोनों पौधे और जो जानवर होते हैं उनकी जो विशेषताओं को दर्शाता है। तो वो प्रोटोजोआ जो है वो वोलवोक्स है। तो क्वेश्चन थर्टी फाइव का ऑप्शन डी वोलवोक्स इसका राइट आंसर है। तो ऑप्शन क्वेश्चन थर्टी फाइव का आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो किसकी वोल्वोक्स जो है वो दोनों की कैरेक्टर को दर्शाता है। जो प्रोटोजोआ है वो वोल्वोक्स प्रोटोजोआ है जो पौधे और जानवरों दोनों की क्या विशेषताओं को दर्शाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। क्वेश्चन क्या है आपका? थर्टी सिक्स। क्वेश्चन थर्टी सिक्स में पूछा गया है which one of the following is not a deuterostome. Which one of the following is not a deuterostome. तो निम्न में से कौन ड्यूट्रोसोम नहीं है? निम्न में से कौन ड्यूट्रोसोम नहीं है? तो आपको बताना है जो ड्यूट्रोसोम नहीं है, क्या नहीं है? जो ड्यूट्रोसोम नहीं है तो वो कौन सा है जो क्या नहीं है? ड्यूट्रोसोम। ऑप्शन है आपका स्नेल, घोंगा, ऑप्शन बी स्टारफिश तारमीन, ऑप्शन सी लिजार्ड छिपकली, ऑप्शन डी स्नेक सर्प। तो बताइए वो जो ड्यूट्रोसोम नहीं है, क्या नहीं है? ड्यूट्रोसोम। तो ड्यूट्रोसोम क्या नहीं है? स्नेल या घोंगा जो है वो ड्यूट्रोसोम नहीं है। तो क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन है स्नेल वो है जो क्या नहीं है? ड्यूट्रोसोम नहीं है, ड्यूट्रोसोम नहीं है। तो क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन ए राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number thirty seven. Question number thirty seven है अब आपका। Question number thirty seven. Question thirty seven में पूछा गया match list first with list second and select the correct answer from the code given below the list. तो लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड का आपको मिलान करना है और मिलान करने के बाद जो कोड दिया गया है वो उनमें से क्या आपको आंसर चुनना है। मिलान के बाद जो आपका कोड बनेगा। तो ऑप्शन है लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड आपको दी गई है। जो पीला है, पीला, पीला किसका है? डॉक्टर बेनी प्रसाद, डॉक्टर बेनी प्रसाद। और फेरिटीमा क्या है? डॉक्टर के एन भाल, डॉक्टर के एन भाल। और तीसरा है आपका हार्डमानिया, तो हार्डमानिया किसका होगा? डॉक्टर एस एम दास। फिर है आपका पैलीमोन, तो पैलीमोन किसका है? Doctor S S Patwardhan entomology, entomology. फिर है आपका हाई एल्टीट्यूड, हाई एल्टीट्यूड, तो ये किसका होगा? Doctor M S Mani, doctor M N S Mani. इसका सीक्वेंस आपका बनता है three one two five four. Question thirty seven का जो आपका सीक्वेंस बनता है वो कौन सा बनता है? Three one two five four. चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको थ्री वन टू फाइव फोर दिया गया है।
क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन है आपका, ऑप्शन ए में आपको दिया गया five four three two one, option B one two three four five, option C three one two five four और option D five four two one three. तो क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन सी क्या आपका राइट आंसर है, थ्री वन टू फाइव फोर आपको दिया गया है। तो क्वेश्चन थर्टी सेवन का क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन सी क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है question thirty eight. Question number thirty eight में दिया गया deuterostome and protostome animals differ in, कौन सा जो ड्यूट्रोस्टोम और प्रोटो प्रोटोस्टोम जो आपका ड्यूट्रोस्टोम और प्रोटोस्टोम जो है वो एनिमल्स डिफर इन, तो ड्यूट्रोस्टोम और प्रोटोस्टोम जंतु भिन्न होते हैं, जंतु भिन्न होते हैं। तो किस आधार पर जो ड्यूट्रोस्टोम और जो प्रोटोस्टोम जो जंतु है वो भिन्न होते हैं। ऑप्शन है इसका देयर सिमेट्री, उनकी समरूपता, सिमेट्री के आधार पर। ऑप्शन बी है आपका the embryonic origin of their mouth, उनके मुंह की भ्रूण उत्पत्ति। Option C to the presence और absence of a body cavity, शरीर गुहा की उपस्थिति या अनुपस्थिति के लिए। ऑप्शन डी द प्रेजेंस और absence of a nervous system, तंत्रिका तंत्र की उपस्थिति या अनुपस्थिति, तंत्रिका तंत्र की उपस्थिति या अनुपस्थिति। तो डिस्ट्रोस्टोम जो होता है, डिट्रोस्टोम और जो प्रोटोस्टोम है वो डिफरेंट है, अंतर है उसमें। तो किस बेस पर किस क्या क्या अंतर है जो जंतु ये भिन्न पाए जाते हैं। तो भिन्न पाने का क्या तरीका है, तो भिन्न ये पाए जाते हैं उनके मुंह की भ्रूण उत्पत्ति, यानी the embryonic origin of their mouth, जो उनके भ्रूण होते हैं उनकी जो माउथ की जो उत्पत्ति होती है, उनके माउथ यानी उनके मुंह की जो भ्रूण की उत्पत्ति होती है उनमें क्या होता है, अंतर होता है। किस किस में, जो ड्यूट्रोस्टोम और प्रोटोस्टोम होते हैं। तो क्वेश्चन थर्टी एट का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number thirty nine. Question thirty nine आपका दिया गया है the geological age of a rock is determined by, the geological age of a rock is determined by, किसी चट्टान की भूवैज्ञानिक आयु निर्धारित की जाती है, किसी चट्टान की भूवैज्ञानिक आयु निर्धारित की जाती है। तो निर्धारित की जाती है पूछा गया option A the fossil flora and fauna, जीवाश्म वनस्पति जात प्राणी जात के द्वारा।
Option B chemical composition of the rocks, चट्टानों की रासायनिक संगठना के द्वारा। ऑप्शन सी रेडियोमेट्रिक डेटिंग, विक्रमिन विकिरण मिति काल निर्धारण के द्वारा। Option D spectroscopic data, spectrum मिति आंकड़ों के द्वारा। तो क्वेश्चन 39 में पूछा गया है जो किसी चट्टान की भूवैज्ञानिक जो आयु होती है वो निर्धारित की जाती है। तो निर्धारित कैसे की जाती है? रेडियोमेट्रिक डेटिंग, रेडियोमेट्रिक डेटिंग विकिरण मिति काल निर्धारण के द्वारा। किसके द्वारा? विकिरण मिति काल निर्धारण के द्वारा उसकी जो आयु होती है, किसकी? जो चट्टान की भूवैज्ञानिक, भूवैज्ञानिक जो आयु होती है वो निर्धारित की जाती है। तो क्वेश्चन 39 का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 है। क्वेश्चन 40 में दिया गया है consider the following and answer, consider the following and answer. तो यूनिसेलुलर होगा, multicellular, prokaryote, eukaryote, with plastid, without plastid protista are. तो क्या जो क्वेश्चन 40 में दिया गया कंसीडर करना है, consider the following and answer. तो निम्नलिखित पर विचार करें और उत्तर दे। पहला है आपका यूनिसेलुलर, एक कोशिकीय है, और दूसरा आपका मल्टीसेलुलर बहुकोशिकीय है, तीसरा आपका प्रोकैरियोटिक दिया गया है, चौथा यूकैरियोट और पांचवा प्लास्टिड के साथ विद प्लास्टिड, और छठा है आपका plastid without plastid protista are. तो प्लास्टिड के बिना प्रोटिस्टा है। ऑप्शन ए 1 3 और 6, option B 2 4 5, option C 2 and 3, option D 1 and 4। तो जो क्वेश्चन 40 है इसका जो राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर क्या है आपका? इसका जो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी 2 4 एंड 5 इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन 40 का ऑप्शन बी 2 4 5 क्या इसका राइट आंसर है। मल्टी सेलुलर यानी बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय। फिर आपका यू, यूकैरियोट हो गया, यूकैरियोट, देन आपका विद प्लास्टिड, तो प्लास्टिड के साथ, प्लास्टिड के साथ। तो क्वेश्चन 40 का, क्वेश्चन 40 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी 2 4 एंड 5 इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 दिया गया आपका। क्वेश्चन 41 में पूछा गया the term taxon for the first time was used by.
The term taxon for the first time was used by, तो टैक्सोन शब्द का प्रयोग पहली बार, पहली बार जो किया गया था, तो बताइए पहली बार के लिए किसके लिए किया गया था? कौन सा शब्द? जो टैक्सोन है, टैक्सोन जो शब्द है उसका जो प्रयोग हुआ था वो पहली बार किसके लिए किया गया था? तो बताइए जो टैक्सोन शब्द है उसका जो प्रयोग किया गया था, उसका जो प्रयोग था पहली बार यानी सर्वप्रथम बार किसके लिए किया गया था? ऑप्शन ए आपका I C B N, option B I C Z N, option C M A Y R, option D D Candolle. Option D क्या है? डी कैंडोल। तो बताइए जो टर्म है आपकी टैक्सोन, जो टैक्सोन शब्द का जो प्रयोग किया गया था सर्वप्रथम यानी पहली बार जो प्रयोग किया गया था, यूज किया गया था, वो किसके लिए किया गया था? तो मेयर के लिए, मेयर के लिए जो टैक्सोन शब्द का प्रयोग किया गया था सर्वप्रथम जो मेयर के लिए, मेयर के लिए जो शब्द था टैक्सोन का उपयोग किया गया, यूज किया गया है। तो क्वेश्चन 41 आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो मेयर के लिए जो शब्द था वो कौन सा शब्द यूज किया गया पहली बार? तो मेयर के लिए जो शब्द यूज किया गया है वो टैक्सोन शब्द यूज किया गया है। टैक्सोन जो शब्द था वो मेयर के लिए यूज किया गया था पहली बार। क्वेश्चन 21 आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 है आपका concern with nomenclature of organism. Concern, concern करना है हमें विद नोमेनक्लेचर ऑफ ऑर्गेनिज्म, नामकरण पद्धति से संबंधित है। तो बताइए जो नामकरण पद्धति से संबंधित है वो क्या है? क्वेश्चन 42 में पूछा गया नामकरण पद्धति से संबंधित है। Option A Whittaker, option A क्या है इसका? Whittaker Strickland, Whittaker Strickland. A आपका विटेकर दिया गया और बी पर आपका स्ट्रिकलैंड दिया गया है। तो बताइए जो नामकरण पद्धति है उससे संबंधित कौन कौन है, उससे संबंधित कौन है? तो बोथ यानी only A, only B, only both A and B और डी नन। तो बताइए जो नोमेनक्लेचर है, जो नामकरण जो पद्धति है उससे जो संबंधित है वो कौन कौन है? तो नामकरण पद्धति से संबंधित जो है वो कौन कौन है? नामकरण पद्धति से संबंधित आपका बोथ ए एंड बी, दोनों ए और बी यानी कि विटेकर और स्ट्रिकलैंड दोनों के दोनों दो विटेकर और स्ट्रिकलैंड दोनों के दोनों नामकरण पद्धति से संबंधित है। तो क्वेश्चन 42 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन 43 में पूछा गया Linnaeus is credit for, Linnaeus is credited for. Question 43 में पूछा गया लीनियस इज क्रेडिटेड फॉर, तो लीनियस को श्रेय दिया जाता है, जो लीनियस है उसको श्रेय दिया जाता है। Option A discovery of blood circulation, रक्त परिसंचरण की खोज। Option B theory of biogenesis, biogenesis का सिद्धांत। Option C discovery of microscope, microscope की खोज। ऑप्शन डी बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, द्विपद नामकरण, द्विपद नामकरण। तो जो लीनियस है उसको जो श्रेय दिया जाता है, जो क्रेडिट दिया जाता है वो किसका दिया जाता है? बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का, द्विपद नामकरण का जो क्रेडिट है, जो श्रेय दिया जाता है वो किसे दिया जाता है? लीनियस को दिया जाता है। तो लीनियस का जो श्रेय दिया जाता है वो किसका दिया जाता है? द्विपद नामकरण का श्रेय दिया जाता है। क्वेश्चन 43 का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन 44 में पूछा गया है when species name exactly repeat generic name it is known as, it is known as. तो when species name exactly repeats generic name it is known as. तो जब प्रजाति नाम जातीय नाम को हूबहू दोहराते हो तो इसे कहते हैं। जब प्रजाति नाम जातीय नाम को हूबहू दोहराते हैं तो उसे कहते हैं। Option A basionym, option B tautonym, option C homonym, option D synonym. तो बताइए जो जो प्रजाति है, जो प्रजाति नाम है, जो जातीय नाम को क्या हूबहू दोहराते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? टाटिनम कहते हैं, टाटिनिम कहते हैं। क्वेश्चन 44 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन 44 का ऑप्शन बी क्या है इसका राइट आंसर होगा, टाटानिम कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन 45 में पूछा गया protozoa is classified on the basis of, on the basis of protozoa is classified on the basis of. Protozoa वर्गीकरण का आधार है, जो प्रोटोजोआ है उसका जो क्लासिफाइड या वर्गीकरण का, वर्गीकरण का जो आधार है, जो बेस है वो क्या है? न्यूट्रिशन, पोषण। Option B mode of locomotion, परिचलन क्रियाविधि। ऑप्शन सी न्यूक्लियस केंद्रक। ऑप्शन डी रिप्रोडक्शन पर जनन। ऑप्शन डी क्या है इसका? रिप्रोडक्शन पर जनन और न्यूट्रिशन पोषण। तो बताइए प्रोटोजोआ का जो वर्गीकरण का जो आधार है, जो बेस है, वो क्या है? तो जो प्रोटोजोआ का जो वर्गीकरण का जो आधार है वो क्या है? मोड ऑफ लोकोमोशन, परिचलन क्रियाविधि। क्वेश्चन 45 का ऑप्शन बी परिचलन क्रियाविधि या फिर मोड ऑफ लोकोमोशन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 45 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन 46 में दिया गया the transmission of infection caused by Loa loa is through is through the transmission of infection caused by Loa loa is through Loa loa द्वारा संचरित संक्रमण का संवाहक होता है। तो लोआ लोआ द्वारा जो संचरित संक्रमण का जो संवाहक होता है तो वो क्या है? ऑप्शन ए क्रिसोप्स प्रजाति, ऑप्शन बी एनाफिलिस प्रजाति, ऑप्शन सी क्यूलेक्स प्रजाति, ऑप्शन डी मस्का डोमेस्टिका घरेलू मक्खी। तो क्वेश्चन 46 का जो राइट आंसर है इसका क्राइसोप प्रजाति, क्राइसोप प्रजाति इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 46 का ऑप्शन ए क्राइसोप प्रजाति इसका राइट आंसर है, जो लोआ लोआ द्वारा संचरित संक्रमण का संवाहक होती है। तो क्या होती है? क्राइसोप प्रजाति इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन 46 का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 47, Chagas disease is caused by. Question 47 में पूछा गया Chagas disease is caused by. तो चागा बीमारी होती है, जो चागा जो बीमारी है वो होती है। तो बताइए जो Chaga disease is caused by, Chaga बीमारी होती है। Option A Trypanosoma gambiense, Trypanosoma gambiense द्वारा, ऑप्शन बी ट्रिपनेसोमा रोडिएसेंस द्वारा, option C Trypanosoma brucei, Trypanosoma brucei द्वारा, option D Trypanosoma cruzi, Trypanosoma cruzi द्वारा। तो जो चागा बीमारी होती है वो होती है, तो चागा जो बीमारी होती है वो किस कारण होती है? जो चागा बीमारी है वो ट्रिपनेसोमा क्रूजाई द्वारा होती है। जो चागा बीमारी है वो किसके द्वारा होती है? ट्रिपनोसोमा क्रूजी के द्वारा होती है। तो क्वेश्चन 47 का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number 48, mode of nutrition in amoeba is. तो अमीबा में पोषण का जो मोड है वो पूछा गया। अमीबा में न्यूट्रिशन यानी पोषण का जो मोड है वो कौन सा है? Option A saprozoic, option B holophytic, option C coprozoic, option D holozoic. तो जो mode of nutrition in amoeba is, यानी अमीबा का जो मोड है न्यूट्रिशन का, यानी मोड पूछा गया कि इसका अमीबा में पोषण का जो मोड है वो कौन सा है, तो जो मोड है वो कौन सा है, होलोजोइक। तो क्वेश्चन 48 का ऑप्शन डी राइट आंसर है, होलोजोइक मोड जो होता है वो अमीबा में पाया जाता है, किसके लिए, न्यूट्रिशन के लिए, पोषण के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 दिया गया आपका fission a method of reproduction is commonly found in, in तो fission a method of reproduction is commonly found in, विखंडन जो प्रजनन की एक विधि है सामान्यतः निम्न में से किसमें पाई जाती है। तो विखंड यानी विखंडन जो प्रजनन की एक विधि है सामान्यतः निम्न में से किसमें पाई जाती है। ऑप्शन ए है आपका प्रोटोजोन्स, प्रोटोजोआ में, ऑप्शन बी हेलमिन्थ्स, हेलमिन्थ्स में, ऑप्शन सी एनेलिड, एनेलिड में, option D all of the above, उपयुक्त सभी। तो बताइए जो फिजन है, फिजन जो एक मेथड होता है किसका, रिप्रोडक्शन का, प्रजनन का जो एक मेथड है fission is commonly found in, तो वो कॉमनली यानी सामान्यतः किसमें पाया जाता है, तो वो सामान्यतः किसमें पाया जाता है, प्रोटोजोआ में पाया जाता है, प्रोटोजोआ में फिजन पाया जाता है। तो प्रजनन का जो मेथड होता है फी वो किसमें पाया जाता है, प्रोटोजोन्स में पाया जाता है। तो क्वेश्चन 49 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन 50 में दिया गया nutrition in amoeba is, amoeba में पोषण कैसा होता है। क्वेश्चन 50 में पूछा गया nutrition in amoeba is, amoeba में पोषण कैसे होता है। ऑप्शन ए हेलो, ऑप्शन ए क्या आपका होलोप्तिक पादपशम, ऑप्शन बी पैरासिटिक परजीवी, option C holozoic holozoic, option D saprobiotic मृतोपजीवी। तो जो अमीबा में जो पोषण होता है वो कैसे होता है, तो अमीबा में जो पोषण होता है वो होता कैसा है, होलोजोइक। तो अमीबा का जो पोषण होगा वो कैसा होगा, होलोजोइक होगा। तो क्वेश्चन 50 का ऑप्शन बी, आप क्वेश्चन 50 का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन था। आपको सभी क्लास की MARATHON, आपकी जो सभी क्लास चल रही है उन सभी की आपको पीडीएफ फाइल मिल रही है, पीडीएफ आपको दी जा रही है। तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपकी जो संडे में जो क्लास हुई थी महा MARATHON, आप उसकी भी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर डली हुई है, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको पीडीएफ भी साथ-साथ प्रोवाइड होती रहे।
चलिए, क्लासेस आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए और यूट्यूब चैनल Pariksha Sahpathi को सब्सक्राइब करके रखना और नोटिफिकेशन भी आप ऑन करके रखें। Thank you.